Hello friends, I hope आप सभी बहुत जादा अच्छी होगी, बहुत अच्छी अच्छी judgment आपस्ट बहुत जादा पसंद आने वाले हैं इस और सारी ही वेकिंसी रेल है और वीडियो बहुत जादा अच्छी होने वाले हैं साथ मई से अप्रिकेशन फॉर्म स्टार्ट एंड 6 जून को खता में डेट एराउंड सेम ही है दोनों की अगर कंपटर बेस्ट एक्जाम निशन की बात करें तो जुलाई से अगस्त में इसका एक्जाम कंडेक्ट कराया जाएगा जो कि आप सभी को अटेंड करना होगा अग आपके सालरी रहने वाले 10 प्लस एलिजबल है तो लेवल बन की सालरी ठीक ठाक आपके लिए हो जाती है और इसमें इस लिमिट की बात करें तो 18 साल जो है आपके मिनिमम होनी चाहिए और 25 के एराउंड तक अगर आप हैं तो आप इसके लिए अपलाई कर सकते हैं एज आप अगर आप एक सर्विस मेंने तो आपकी कोई भी फीस के आप चार्ज नहीं की जा रही है पेमिंट आप ओनलाइन कर पाते हैं क्रेडिट डेबिट कैस के खुरू कर शकते हैं सेलेक्शन किस तरीकिये से होगा तो अगर आप MTS के लिए अपलाई कर रहे हैं तो computer-based test होगा ज तो यह जो है यह police department के अंदर आ जाती है तो इसके अंदर आपको physical efficiency test and physical standard test compulsory and mandatory हो जाते हैं जो कि आपको करना ही करना है apply कैसे कर सकते हैं online कर सकते है official website स्सी.gov.ns के official website से आप इस application form के लिए apply कर सकते हैं इस वीडियो को आप शेव करके रख लेना बहुत जादा काम की वीडियो होने वाली है फिर हमारी देखेंगे UPSC की द्रब से यह ऐसा नहीं कि इसमें बैचलर नहीं इसमें 12 पास भी apply कर सकते हैं कि इस तरीके से भी detail video समझ सकते हैं इसमें किया है National Defense Academy and Neville Academy की आप apply कर सकते हैं पोस्ट पर या फिर combined defense service के अंदर भी आप इसके लिए apply कर सकते हैं important date क्या है पंदरा मई से application form start है चार जून तक आप apply कर सकते हैं एक्जाम एक सितंबर को होगा आपको तैयारी करने का अच्छा का सा time है आप मिल जाता है अगर आज से भी अपने preparation स्टार्ट करोगे तो आप एक best दे पाओगे अपना qualification क्या है तो अगर आप NDA NA के लिए apply कर रहे हैं तो 12 पास apply कर सकते हैं लेकिन अगर आप IMA, OTF, Air Force Academy के लिए apply कर रहे हैं तो graduate हैं तभी apply कर सकते हैं Indian Novel Academy के लिए apply कर रहे हैं तो आपकी इंजिनर निगरी आपकी बास होनी चाहिए age limit कितनी है तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर आप NDA फिर NDA के जो NDA का exam बहुत ज़दा लोग देते हैं इनों इसमें अगर आपकी rate बास दो जनवरी 2004 से लिए एक जनवरी 2007 के बीच में है तो आप apply कर सकते हैं and IME, NIA के लिए आपके 2 July 1999 से लिए एक चुलाई 2004 के बीच में rate बढ़ते हैं तो आप apply कर सकते हैं और ऐसे ही आपकी यहाँ पर age limit रहने वाली है एक पूर सक एड़िकर आपकी 20-24 सल के बीच में age होनी चाहिए 1 March 24 के बीच पर आपकी age limit है वो count की जा रही है अगर detail PDF चाहिए तो मुझे बता देना comment box में उसके एक detail video भी आ लिखने वाले हैं technician assistant group C की post होने वारी है 3000 से भी जादा vacancy है 3446 vacancy हो जाती है इसके अंदर एक माई 2024 से लेके 31 माई तक आप इसके लिए apply कर सकते हैं यान कि इसकी जो vacancy है माई के starting में ही शुरू है माई के खतम होती ही खतम है correction आपका correction कराने की date आपको यहां पर mention की गई है जो कि आप 7 June 2024 दे गई है salary आपकी 5,200 रुपे से लेके 20,200 रुपे के बीच में होने वारी है और इसकी salary मुझे थोड़ी सी कम लग रही है qualification इसमें bachelor degree अगर आपने agriculture, horticulture या फिर agriculture इंजरी में बीटक कर रखाये तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं 21-40 साल age limit हो जाती है application fees इसकी बहुत ज़दा अच्छी है तो आप इसके लिए apply कर सकते हो इस ब्यूरो की दरब से रहने वाला है notification पोस्ट की बात करें तो इसमें पोस्ट बहुत ज़दा है और इसके अंदर अगर आपने basic level से पढ़ाई गार रखिया तो भी आप apply कर सकते हैं लग इसमें जो पोस्ट रहने वाली है assistant, consentral intelligence officer, junior intelligence officer, security assistant, हलवाई कमको, care ticker, personal assistant and printing press operator जैसे पोस्ट रहने वाली हैं इसमें जादा कोई qualifications वोगएर आपसे नहीं मांगी गई है नॉर्मल से रखी गई है number of vacancies की बात करें तो 660 vacancies total हैं जिसके लिए आपको apply करना है और इसके लिए आप 2 मही से पहले-पहले apply कर लें और इसके लिए बात करें salary की तो salary क्या है इसमें post बहुत ज़ादा है तो कुछ पोस्ट के level 2 पे है कुछ के लिए level 3 पे है कुछ फॉर फाइब से एक से और मताब पोस्ट के according आपकी salary को डिवाइट किया जाएगा qualification कितनी होगी तो जैसा मैंने बताया था basic level से है तो आठा 10 वाले भी apply कर सकते हैं 12 वाले भी apply कर सकते हैं डिगरी वाले भी apply कर सकते हैं कोई इसमाँ जरूरी नहीं है कि आपके पास arts हो या फिर science हो हिंदी मीडिया मिलिक स्परिया किसे भी की हो आपकी वास 10 कंप्लीट होने चाहिए 12 कंप्लीट होने चाहिए age limit की बात करें तो 18 साल से लेकि 56 साल के बीच में अगर आपकी age है तो आप इसके लिए easily apply कर सकते हैं सबसे ज़्यादा इसमें अच्छी age limit है जो आपको एक लंबा खासा criteria देती है application fees की बात करें तो वो आपको इनकी through ही पता लगेगा selection process की बात करें तो सबसे पहले इसमें आपका एक return टेस्ट करा जाएगा जब आप उस return test को qualify कर लेते हैं तो आपको interview के लिए letter call जसके भी तुरूब आपसे connecting connect कर पाएं उसके तुरूब आपसे interview के लिए आपको notification देते हैं आपका interview होता है then आपको hire किया जाता है next vacancy हमारे होने वाली है SSC की दिरब से junior engineer की post है अगर junior engineer के base पर आपको इस पोस्ट को देखेंगे ना तो यह विकिंसी बहुत जादा है जुरुत से जादा है ठीक है और इसमें स्टाफ से SSC की दिरब से notification है इसका junior engineer की पोस्ट आने वाली है 966 vacancy है application form स्टार्ट होने वाले 18 अफ्रैल से चार से लेके छे जून तक आपका पहला paper करा भी दिया जाएगा and then उसके आ गया अपको process मिलता रहेगा first जो है आप इसकी तयारी कर रहे हैं तो exam की डेट चार से चे के बीच में वो आपकी ब्राण जान उस पर dependent करती है चार से चे के बीच में कभी भी हो सकती है salary की बात करें तो 35,400 रुपे से लेके एक लग 12,400 रुपे के बीच में आपकी salary रहती है जो इसली apply कर सकते है application fees ज्यादा नहीं है इसके लिए just like अगर आप जर्नल और OBC से हैं तो आप से केवल और केवल 100 रुपे ही application पीस ली जा रही है अधर इसको छोड़ के आप रिजर्फ के डिगरी से हैं लाइक सी एस्ट फीमेल जाए जर्नल की हो चाहिए OBC की हो एक सर्विसमान उनकी कोई भी फेस नहीं लगेगी payment आप online करेंगे selection की बात करें तो इसमें सबसे पहले computer-based test होगा and then descriptive test होगा most of the लोगो को पता होगा first यो paper होता है computer-based test जैसे कि इसकी date मैं आपको बता ही चार से छे जून के बीच में तो इसमें क्या रहने वाला है आपके MCQ-based question आने है इसमें कोशन आता है intelligence, reasoning, aptitude वगरे से second descriptive होदा, descriptive यान कि MCQ-based नहीं होने वाला है return होने वाला है और लंबा होने वाला है ये वीडियो बहुत ही जदा important है, सब भी के लिए important होने वाली है, अगर आपको इन में से किसी भी vacancy rate कोई भी doubt है तो comment box में पोज सकते हैं, within 24 hours आपको reply मिल जाता है और आपको कोई नहीं vacancy के बारे में जाना है तो भी comment box में जरूर से बताईएगा और कोई भी doubt है तो जरूर से पूछना है और इस वीडियो को जादे से जादे लोग को share कर देना था कि जादे से जादे लोग के पास इसका notification जा सकी, thank you notification आउट हुआ है, इसके अंदर जो post है वह सारी रहने वाली है, like सबसे पहली post इसके अंदर lower design clock की रखी गई है, फिर इसमें आपकी junior secretary assistant की हो जाती है data entry operator की भी post रखी गई है, और उसमें अगर आप plane में करना चाते हैं, तो plane में भी कर सकते हैं, अगर आप grade A के लिए apply करना चाते हैं, तो आप grade A के लिए भी apply कर सकते हैं, exam कोन conduct कराता है, तो combine higher secondary level का examination होता है, इसमें, जिसके अंदर इस बार 3712 vacancies निकाली गई है, जो कि काफ अच्छी value में हो जाती है, इसमें application form start है, आप चाहे तो apply कर सकते हैं, वैसे तो आप 7 तारीख तक इसके लिए apply कर सकते हैं, आप 5 तारीख तक apply कर देना, sharever guys हो, हो जाता है last time पे, अब salary कितनी रहेगी, तो lower design card के लिए और junior security assistant के लिए 19,900 रुपे से लेके 63,200 रुपे के ब apply करें चाहे, इसमें grade 1 के लिए apply करें, आपकी salary साड़े 25,000 से रेके 64,100 रुपे के बीच में ही रहने वाली है, qualification कितनी चाहिए, तो आप सभी का 12 pass होना ज़रूरी है, अगर आप 12 pass हैं, तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं, age limit आपके 18 से 27 साल के बीच में रखी गई है, इस vacancy के अंदर application fees किती रहेगी, तो general और OBC के अंडेट के लिए 100 रुपे application fees रखी जाएगी, और अगर आप reserve categories हैं, like SCST, अगर आप female है, female चाहे general की हो, चाहे OBC जो चलेगी, चाहे आप service में हैं, आपके कोई भी application fees नहीं लगेगी, payment आप, debit, traded, और net banking के थूप कर पाएंगे, selection कि इस तरीके से होगा, तो selection आपका computer-based test होने वाला है, आपका computer-based test जो है, conductor हो जागा, then आप इसके लिए apply कर पाएंगे, apply आप online करेंगे, job location यही पे रहने वाली है, ssc.government.in, इसके official website है, जहां से आप इसके लिए apply कर सकते हैं, फिर next हम देखेंगे, UP SSSC की तरब से इसका notification हो इसके अंदर जो पोस्ट है, junior engineer की पोस्ट रखी गए, total number of vacancy 2847 है, अगर आपको junior engineer की जगे है, अगर आप इस विकिंसी को रखके देखेंगे, तो इस विकिंसी काफी ज़दा अच्छे amount में हो जाती है, date के रहने वाली application form बहुत ही जल्द स्टार्ट होने वाले है, साथ मह से उलाज स्टेट अपलाई करने की साथ चून रही है, आपको पूरा एक महने का टाइम दे जाएगा, अप अर्राम से इसमें preparation भी कर सकते हो, and in case अगर आपसे कोई mistake हो गई है, तो आप इसमें correction भी करा सकते है, salary कितनी रहेगी तो 9300 रुपे से लेके 34800 रुपे के बीच मे आपकी salary का criteria रहने वाला है, qualification के रहेगा तो आपका BSC complete में चाहिए चाहिए वो agriculture में हो जाए, horticulture में, forestry में, या फिर agriculture, engineering में, age limit कितनी रहने वाली है, तो minimum 18 साल तो होनी चाहिए, and maximum 40 साल रखी गई है, यानि कि अगर आपकी age 80 to 40 के between में है, तो आप इसके लिए apply कर सकते ह इसके इवल 25 रुपय है, चाहिए आप जर्नल से हो, चाहिए SCC हो, चाहिए SCC हो, कोई वरक नहीं पढ़ता, category से आपकी 25 रुपय ही रखी गई है, प्रोसेस के रहने वाला है, सेलेक्शन का तो return exam बेस आपका सेलेक्शन होने वाला है, इसमें को return exam करना है, then आपका आपकी UP में रहेगी, official website की बात करें, तो यूपी त्रिपल सी डॉट गवर्मेंट ओर्डिंस के official website है, जहां से आप इसके लिए apply कर सकते हैं, next हम देखेंगे, police department की दरब से होने वाली है, इसमें जो पोस्ट है, बहुत सारी है, यह बन बाइवन सारी पोस्ट को discuss करते हो, इसके इंदर टोड़ नंबरो विकिंसी, जो है, 3000 के अरांव रहने वाली है, यानिकि एक fixed amount 2960 हो जाता है, important date के आप इसके लिए apply तो कर सकते हैं, आप आज जाके apply कर सकते हैं, पर आप 25 से 25 तारिक से पहले-पहले कोशिश करिएगा, कि apply हो जाए, अगर अगर आप अंडराम ब्रांच, कॉंस्टिबल, फायर मैंन, ड्राइवर, फायर मैंन, मक्यानिक, यानिक इसको छोड़ के चितनी भी पोस्ट है, सबके लिए 2200 रूपे से लेके 52200 रूपे के बीच में, सेलरी अपकी रहने वाले है, क्वालिफिकेशन कितनी चाहिए, तो यूबी सब इसक्टर के लिए तो आपका ग्रेजविशन पास होना जरूरी है, चाहिए वो और साइट से हो, साइन साइट से हो, हिंदी से हो, या फिर इंगलिज से हो, उस्से कोई मैंटर नहीं करता है, और अगर आप अंडराम ब्रांच, कॉंस्टिबल, फायर मैंन, उच्टिबल, अप्लिक्यारो में, कि मेंन, के लिए करती हैं, तो आप सबी का 12 पास होना जरूरी है, और उससे पर अब ने पर फरता है, आप साइन साइट से हैं, और लुगे हमिश्ट जितनी भी बहस बस जाती है, उसमें आप सबी का 10 पास होना जरूरी है, पिर झितनी क साल के बीच में आपकी एजर में रखिया यह अपलिकेशन पीज कितनी है तो अगर आप जैनल से हैं ओवी सी से हैं इरेवलेस तो आपकी डीट सो रुपए एक डीट सो रुपए ही रहनी है चाहिए आप किसी भी गडिर से रहो और इसमें बात करेंगे देन सेलेक्शन का प्र आपको रिप्लाई मिल जाएगा और इस वीडियो को जाद से जाद से जाद लोगो शेयर करना है तो अगर कोई अपलाई करना चाहता है तो बल्कुल भी ना रुखी कि उनकी पास इंफोमेशन नहीं की जब तक के लिए थैंक यू सबसे पहले इसमें आई बीम की तरप से इसके अंदर आपके जॉब करने वाले है जब तक चाहिए जब तक करो एड़िकेशन के रिकॉयर कोई भी एपलाई कर सकता है कोई भी एपलाई करने का बेसिकली मीन है आप अगर 10 पास हैं तो स्टार्टिं से अपलाई कर सकते हैं और बात करें इसमें डॉकुमेंट वेरि आपका यहां पर कस्टूमर को एक तरीके से उनका वर्क करने काम हो जाता है आपका बैलन्स दिफिरेंट व्यूपरेंट कॉस्टूमर क्लाईंट इंसाइड विद पॉलिसी तो राइट कस्टूमर आउटकम आपको कस्टूमर मीन बात ही है ना आपके इसमें स्किल्स अच् आपको है मेनली जो इसमें पॉइंट ओ व्यू है इस विकेंसी का यही रखा गया है वर्क्लोजली विद टीम लेटर आपको काम सबसे सही से करना है सबके साथ मिल के करना है लड़ाई जगडागा नहीं करना है डोकुमेंट डिस्पेंसरी वेर अप्रूशेट फॉर्दर सारी चीज़े आपको मैलेंज करके चलिए साथ के साथ फीड़ वगरा भी जरूरी है क्वालिफिकेशन की बात करें तो कोई भी अप्लाई करता है मीन स्टैंट पास तो एक बेसिक नीड है जिसके लिए कम से कम तो आपको चाहिए सेलेक्शन की जो बात है वह आपका इंट करके अगर इसे कोई कस्टूमर से बात करते हैं तो आप उसे सैडिस्फाइ कर पाएंगे या नहीं में आपकी पर्सनालिटीं और कम्रीकेशन इस्किल्स पर फोकुस किया जाता है एप्लिकेशन फीज आपसे कुछ ले नहीं रहें बिल्कुल भी एप्लिकेशन फीज नहीं comment box में पोच सकते हैं आपको within 24 hours आपको answer मिल जाएगा कोई भी doubt है तो आप पोच लेना और इस वीडियो को साथ से साथ लोगों को share कर देना thank you